करोना से जंग में चीन से आगे निकला भारत, आइसोलेशन वार्टों में बनेगे कुल 3.2 लाख बेड़ नमशकार दोस्तों, करोना वैरस से सबसे ज़्यादा उम्दा बचाव है आइसोलेशन खुद को क्वेरेटिन कर लेने से रोगी अपना बचाव तो करता ही है, दूसरों की रक्षा करता है, जिस तेजी से यह बिमारी दुनिया भर में फैली है, उसके मद्दे नजर कई देशों ने त्यारी नहीं की हलाके करोना वैरस से जंग के बीच, चीन ने 15 दिन में 1000 बैट का होस्पिटल त्यार कर सब को हिरानी में डाल दिया था, अब जब भारत पर करोना का खत्रा मंडरा रहा है तो, देश उससे बड़े सतर पर त्यारियों में जुट गिया है, करोना को देखते हुए बुरी आप में बड़ा काम है, चीन से कई गुना, बड़ा काम, रेल के डिबो में बनेंगे 3.2 लाख, आइसोलेशन बैड, करोना वैरस से लड़ने के लिए भारत त्यारियों में जुटा है, से क्रमित लोगों के लिए आइसोलेशन वार्ड बनाने का काम पूरी तेजी से चल र भारती रेलवे डिबो में लाखो बैड का हॉस्पिटल बनाएगी, इससे पहले भी कई हॉस्पिटल त्यार और कई को मंजूरी मिली, कोश को आइसोलेशन वार्ड में तब्दील करने के लिए सक्षतर बल, मैडिकल सेवा, कई जोन के मैडिकल विभाग, आयोश्मान भारत स्वास्त मंतराले से सला ली गई है, रेलवे के कोचों को आइसोलेशन वार्ड में बदलने का आइडिया सोशल मेडिया से आया था, बॉलिवर्ड अभिताब बच्चन के एक फैन ने उन्हें जह सला दी थी, शुकर है कि समय पर भारती रेलवे ने उस पर अमल करना दिन में कुल 2200 बैट की होस्पिटल बनाए गए थी, यह होस्पिटल एहमदाबाद, राजकोड सूरत और बडोदरा में बने थी, चीन की तरह भारत में भी 1000 बैट वाला होस्पिटल बन रहा है, यह होस्पिटल ओडिसा में बनेगा, यह करोना वैरस के लिए देश का सबस करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बोले क्योंकि हम हरोच ऐसी खबरे आपके लिए लाते रहते हैं, धन्यावाद